Welcome students students आज हम टाइम एंड डिस्टेंस में RELATIVE SPEED का एक ट्रेन को लेके एक अनदर कंसेप्ट सीखेंगे। तो यहाँ पे आज क्या सीखेंगे कि कोई दो ट्रेन आ रही हैं और उनकी डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट है। अब इन दोनों ट्रेन को यहाँ पे एग्जामिनर पूछेगा कि एक ट्रेन और दूसरी ट्रेन, यानी कि एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को कितने टाइम में क्रॉस करेगी। तो स्टूडेंट ध्यान से देखना, पहले समझ लेते हैं कि हमने यहाँ पे टाइम निकालना है और टाइम निकालने का फार्मूला होता है डिस्टेंस ओवर टाइम या डिस्टेंस ओवर स्पीड। और कल हमने सीखा था कि डिस्टेंस क्या था, length of the train one plus length of the train two. तो यहाँ पे स्पीड कैसी होगी, बस वही देखते हैं। सपोज करते हैं कि हमारे पास ये कोई डिस्टेंस है और एक ट्रेन की स्पीड है थ्री किलोमीटर पर आवर, दूसरी ट्रेन की है फोर किलोमीटर पर आवर। देखिए एक घंटे के बाद ये ट्रेन यहाँ पहुँच जाती है, अपना चार किलोमीटर सफ़र तय करती है और ये तीन किलोमीटर तय करती है। तो ध्यान से देखो, दोनों ट्रेन ने एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, सेवन किलोमीटर। कैसे? क्योंकि दोनों ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन में आ रही थी और यहाँ पे थ्री प्लस फोर ऐड हो गया, यानी कि यहाँ पे स्पीड्स कैसी हो गई, ऐड ऑन हो गई। तो हम यहाँ पे जो स्पीड आएगी यहाँ पे वो क्या आ गई, speed of train one plus speed of train two. बस यही एक क्वेश्चन था। तो हमारे पास यहाँ पे टाइम निकालने के लिए जो फार्मूला बनेगा वो बनेगा L one plus L two divided by speed of train one plus speed of train two. अब ध्यान से देखो, ये स्पीड अगर किलोमीटर में है, किलोमीटर पर आवर, और ये डिस्टेंस जो हमारा ट्रेनों की लंबाई मीटर में है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यूनिट्स सेम करने पड़ेंगे। अगर सेम करने हैं तो ये स्पीड को हमने किलोमीटर से मीटर में ले आना है, और मीटर में लाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। अब आपको पता फाइव बाई एटीन कैसे आया था, तो ये मैंने आपको वेरी फर्स्ट वीडियो में बताया था कि फाइव बाई एटीन जब हम किलोमीटर से मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो उस नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं फाइव बाई एटीन से। तो हमारा फार्मूला क्या बना, L one L two divided by S one plus S two into, अब ये एटीन ऊपर चला गया तो कैसे आएगा, इंटू करेंगे, ये इंटू कॉमन लिख लेते हैं, तो एटीन बाय फाइव से। आ जाइए एक ना एग्जांपल ले लेते हैं हम।
Let it भी कोई ट्रेन चल रही है जिसकी लंबाई है 400 मीटर्स, एक हमारी अनदर ट्रेन है जिसकी लंबाई है 450 मीटर, और L1 की जो स्पीड है, जो S1 मेरे पास आ रही है वो आ रही है 60 किलोमीटर पर आवर, और जो 2 है S2 उसकी स्पीड आ रही है 75 किलोमीटर पर आवर। तो बताओ टाइम ऑफ क्रॉस क्या है? कुछ नहीं, L1 कितना था 400, L2 कितना था 450, divided by 60 plus 75 into eighteen by five. अब कैसा हो जाएगा ये? ये हो जाएगा 850 into eighteen by five divided by sixty और सेवेंटी, वन थर्टी फाइव। ठीक है, अब मेरे ख्याल में ये फाइव के टेबल में ये कट जाएगा तो वन सेवेंटी हो गया। अब फाइव के टेबल में ये भी कट जाएगा, आ, पहले थ्री के टेबल में काट लेते हैं, ये थ्री के टेबल में कट जाएगा तो I think so ये फोर्टी फाइव है, ये थ्री के टेबल में ये भी कटा तो सिक्स हो गया। अब ये थ्री के टेबल में फिर कटेगा, ये फिफ्टीन हो गया, ये थ्री के टेबल में कटा तो ये टू हो गया। अब ये फाइव के टेबल में ये थ्री हो गया, तो ये फाइव के टेबल में फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू ज़ीरो फाइव फोर, यानी कि ये आ गया sixty eight by three seconds. हमारे पास जो आ गया answer sixty eight by three seconds. अगर इसको और फर्दर ले जाते हैं तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा twenty two, sixty two by three seconds. तो I hope so कि आपको ये बात समझ आ गई है कि अगर कोई दो ट्रेन्स अपोजिट डायरेक्शन से आ रहे हों तो पहले तो उसका फार्मूला ही हमें समझ आ जाना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनर अक्सर पूछता है और जो आपने वहाँ पे with in one minute range में इसको कर लेना है आपने। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये जो एक कंसेप्ट हमने सीखा यहाँ पे आपको समझ आ गया। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे और दोस्तों में पहुंचाओगे। तो चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे। Thank you students.